हेलो फ्रेंड्स, जो भी मेरे चैनल पर नया है, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिए कि ताकि आपको मेरे वीडियो की लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिल जाए।
Hello friends, welcome back to my channel Indian vlogger Ratna. कैसे आप सब लोग? तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ केक की रेसिपी। तो ये केक जो है बनेगा बिस्किट से। तो यहाँ पर मैंने ये बिस्किट्स लिए हैं, दो पैकेट hide & Seek का बिस्किट मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ। तो फ्रेंड्स, अगर आप और भी कोई चॉकलेट फ्लेवर का बिस्किट यूज़ करना चाहते हो वो भी आप कर सकते हैं, पर बस वो चॉकलेट फ्लेवर का बिस्किट हो। तो यहाँ पर मैंने दो packet hide & Seek biscuit ले लिए हैं। तो और ये साथ में मैंने यहाँ पर थोड़ी सी चोको चिप ली है जो मार्केट में आसानी से मिल जाती है। तो ये मैंने थोड़ी सी चोको चिप ली है क्योंकि बच्चों को बहुत पसंद होती है। और यहाँ पे ग्रीन कलर की मैंने टूटी फ्रूटी वाली चेरी ली है जो मार्केट में मिल जाती है, तो थोड़ी सी ये ले ली है। और यहाँ पे मैंने रेड कलर की चेरीज़ ली है, बड़ी साइज़ वाली, थोड़ी सी इसको हम डेकोरेशन के लिए यूज़ करेंगे। तो चलिए जल्दी से बताती हूँ नेक्स्ट कैसे करना है, क्या करना है। तो यहाँ पर ले लिया है मैंने एक मिक्सी का जार अपना, और ये बिस्किट्स हैं। अब इन बिस्किट को थोड़ा सा तोड़ के पहले मिक्सी में सारे बिस्किट्स को हमको डाल देना है। और आप देख लीजिएगा क्वांटिटी ज़्यादा ना हो, हाफ ऑफ करके भी आप डाल सकते हैं, तो आप इसमें डाल दीजिएगा। और इसको अब हम लोग बिल्कुल फाइन करके इसका पाउडर बनाएंगे बिस्किट का। तो अभी हम लोग इसको पीसते हैं, चलिए जल्दी से इनको हम पीस लेते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हैं आप, यहाँ पे बिल्कुल फाइन एकदम पाउडर मैंने इस बिस्किट्स का बना लिया है। और अब हम इसको नेक्स्ट क्या करना है वो मैं बताती हूँ आपको, इस पाउडर को क्या करना है। तो यहाँ पर अब हम एक बाउल ले लेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक बाउल ले लिया है मिक्सिंग के लिए। और यहाँ पे मैंने मिल्क लिया है फ्रेंड्स, ये देखिए ग्लास में मिल्क है, तो ये मिल्क रूम टेम्परेचर में है, बिल्कुल ठंडा नहीं लेना है हमें, बिल्कुल नॉर्मल लेना है। और ये जो ग्लास है ये 250 एम एल का ग्लास है। तो मैंने यहाँ देखिए अब कम है तो मैंने 200 एम एल दूध यूज़ करा है बस। और अभी मैं इसको थोड़ा-थोड़ा मिक्स करेंगे इसमें। तो ये देखिए मैंने पाउडर इसमें डाल दिया है बिस्किट का। अब मैं थोड़ा-थोड़ा मिल्क डाल के इसको जो है मिक्स करूँगी आराम से। पहले हम मिल्क को अच्छे से मिक्स कर लेंगे, फिर इसको हम फेंट लेंगे। तो चलिए जल्दी जल्दी इसको हम मिक्स करते हैं और फेंट लेते हैं।
तो यहाँ पे धीरे धीरे मिक्स करते रहिएगा। थोड़ा थोड़ा मिल्क आप क्वांटिटी में डालिएगा, एक साथ दूध मत डालिएगा। तो मैं थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में ही मिल्क यूज़ कर रही हूँ। तो अभी ये देखिए दूध थोड़ा सा जब मिक्स हो गया है इसमें तो अभी इसमें मैं इसको अच्छे से फेंट लूँगी। तो ये देखिए मैं अब इसको फेंट रही हूँ। तो यहाँ पर अच्छे से जब मैंने मिक्स कर लिया, मैं आपको दिखाती हूँ आपको कितना स्मूथ इसका बैटर चाहिए और कितनी इसकी होनी चाहिए। देखिए ज़्यादा थिक भी नहीं है ना ज़्यादा पतला है, अच्छे से हो गया है ये रेडी। तो ये रेडी हो चुका है फ्रेंड्स। तो अब हम एक बर्तन ले लेंगे जिसमें हम केक बनाएँगे। तो यहाँ पर मैं अपना एक बर्तन ले लेती हूँ। तो ये देखिए मैंने बर्तन ले लिया है और मैंने यहाँ पे बैटर जो था, सॉरी बटर जो था वो मैंने मेल्ट कर लिया था पहले ही और उसको अब मैं यहाँ पर इसे ग्रीस कर लूँगी बर्तन को कि ताकि हमारा केक इसमें चिपके ना, अच्छे से कोट हो जाए। तो ये देखिए अच्छे से हो गया था और यहाँ पे मैंने अब लिया है एक इनो साल्ट और ये बर्तन बिल्कुल रेडी कर लिया था पहले ही। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हम इनो साल्ट का यूज़ करेंगे, जो नॉर्मल फ़ूड साल्ट मिलता है इनो वाला वो यूज़ करेंगे। इनो का पैकेट एक लिया है। यहाँ पर नो बेकिंग पाउडर मैंने डाला है, ना मैंने बेकिंग सोडा डाला है, इसमें कुछ भी नहीं डाला है मैंने, सिर्फ और सिर्फ एक इनो का पैकेट यूज़ करा है और वो भी हम बिल्कुल लास्ट में डालेंगे जब हम केक बनाने जा रहे होंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे जब बर्तन रेडी हो गया था तो यहाँ पे मैंने ये फटाफट डाल के इसको फेंटना है अच्छे से। और ये देखिए थोड़ा फूल गया है ये बैटर और अब हम इसको फटाफट अपने इस बर्तन में डाल लेंगे, ट्रांसफ़र कर लेंगे जल्दी से सारा बैटर इसका हम, और अच्छे से बिल्कुल सेट कर लेंगे। और ये देखिए यहाँ पर मैंने पहले से ही कढ़ाई रख ली थी और इस कढ़ाई में अब मैंने नीचे नमक डाला था और ये देखिए मैंने इसमें ऊपर से थोड़ी सी चेरी और चोको चिप डाल दिए थे और इसको मैं ढक दूंगी पंद्रह मिनट के लिए और पंद्रह मिनट में ही ये रेडी हो जाएगा और हम बीच में चेक ज़रूर करेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स ये हो गया है केक हमारा रेडी, बिल्कुल स्पंजी सा बना है, मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए यहाँ से कितना स्पंज है इस पे और फ्लेवर भी बहुत अच्छा आ रही, खुशबू बहुत अच्छी आ रही है। ये मेरे पास चॉकलेट थी तो मैंने थोड़ी सी चॉकलेट मेल्ट कर ली थी, अभी मैं थोड़ी सी ज़्यादा नहीं लगा रही हूँ उसमें और इसमें हल्की सी ऊपर लगा दूंगी चॉकलेट क्योंकि बच्चों को बहुत पसंद है चॉकलेट होती है और खाने में जब ये बिल्कुल रेडी हो जाएगा तो बहुत अच्छा लगेगा। तो यहाँ पे जल्दी जल्दी से सब पूरी चॉकलेट जो है मैं सेट कर लेती हूँ।
तो अच्छे से पूरी तरफ़ हल्का हल्का स्प्रेड करते रहिएगा आप चॉकलेट को। तो यहाँ देख सकते हैं आप चॉकलेट मैंने अच्छे से लगा दी थी चारों तरफ़। अब बीच में थोड़ी सी यहाँ पे इसको सजा देंगे टूटी फ्रूटी चेरी से। तो यहाँ पे मैं कॉम्बिनेशन के हिसाब से ग्रीन और रेड चेरी का यूज़ कर रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने ग्रीन चेरी ली थी, छोटी वाली जो बीच में डाली है और साइड में हम लगा देंगे बड़ी वाली चेरीज। तो मैंने इनको दो पीसेस में कर लिया था, ऑफ़ ऑफ़ और साइड में सब चेरीज लगा देंगे जल्दी से। देखने में देखिए कितना सुंदर लग रहा है और बच्चों को तो इसी तरीके से कलरफुल चीज़ें बहुत पसंद आती हैं। तो बच्चों के लिए ये केक जो है बिल्कुल क्विक वाला है, कभी भी जब उनका मन करे आप फटाफट बना के उनको दे सकते हो खाने के लिए, क्योंकि इसमें बहुत ही कम चीज़ें यूज़ होती हैं और जल्द से जल्द बन जाता है ये केक। तो फ्रेंड्स, ये इस तरह का केक आप भी अपने घर पे बनाइए, अपने बच्चों को खिलाइए, एंजॉय करिए, क्योंकि घर पे बनी हुई चीज़ें सब अच्छी होती हैं, साफ़ सुथरी होती हैं। तो ये देखिए, ये केक कितना सुंदर लग रहा है देखने में ना। तो यहाँ पर थोड़े से चोको चिप मैं और ऊपर से डाल दूँगी, क्योंकि बच्चों को चोको चिप तो चाहिए, क्योंकि उनको अच्छा लगता है। जो चोको चिप मैंने पहले डाले थे वो अंदर थोड़े मेल्ट हो गए, बट वो खाने में बहुत टेस्टी लगेंगे। तो फ्रेंड्स, ये देखिए, ये केक हो गया है रेडी। तो I hope आप भी अपने बच्चों को इसी तरह से बनाइए, खिलाइए, एंजॉय करिए। और।